ओके दोस्तों, जैसा कि पिछला वीडियो था आप लोगों ने बहुत पसंद किया, जिसमें मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था Mechanical engineering से रिलेटेड जॉब्स के लिए, स्पेसिफिकली डिज़ाइन में और इंडिया से बाहर जॉब्स के लिए। तो आज मैं जेन्युइनली अपना एक एक्सपीरियंस फिर से शेयर करना चाहता हूँ उन लोगों के लिए जिनको जॉब्स चाहिए इंडिया से बाहर इसी डोमेन में। तो क्या-क्या तरीके हैं कैसे आप जॉब ढूंढ सकते हो as a mechanical engineer India से बाहर। आप सबको पता है कितना मुश्किल है as a mechanical engineer job पाना, स्पेशली इंडिया से बाहर अगर मैं बात करूं काफ़ी मुश्किल है। मतलब मेरा भी एक्सपीरियंस रहा है, मुझे मिली है, मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है मेरे प-, पिछले वीडियो में, आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो देख सकते हैं। तो लकीली कुछ लोगों को मिल जाती है बड़ी आसानी से, लेकिन इतना ईजी नहीं है जितना IT में है। तो अगर आप इंडिया से बाहर as a mechanical engineer job देखना चाहते हैं, स्पेशली मैं germany के बारे में बात कर रहा हूँ, तो मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप, अ, डिज़ाइन डोमेन में हैं, मतलब ऑटोमोबाइल, अ, डिज़ाइन फील्ड में हैं आप, इंटीरियर एक्सटीरियर डिज़ाइन में या बॉडी डिज़ाइन या चेसिस किसी में भी, तो ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं compare to other specific like quality engineer, process engineer, उनके कंपैरिजन में। तो उनके कंपैरिजन में ज़्यादा बेटर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो मैं process by process, step by step आपको बताता हूँ कैसे आप ये चीज़ कर सकते हो। पहले तो अगर आप, अ, डिज़ाइन फील्ड में ही हैं, तो क्योंकि वो मेरा डोमेन है तो मैं उसी के बारे में बात करता हूँ। सबसे पहले आप क्या करो, सब कुछ छोड़ छाड़ के जितनी अच्छी हो सकती है उतनी अच्छी जर्मन लैंग्वेज सीखो। सबसे बड़ी प्रायोरिटी। लोग बोलेंगे कि हाँ germany में आजकल इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, मिल जाती है, नहीं मिलती है। आपको अपना केस सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है, आपको जॉब ढूंढनी है तो आपका कंपटीशन लोकल लोगों से है, तो आपको ये एलिमिनेट करना ये वाला फैक्टर कि यार मुझे लैंग्वेज नहीं आती। आप खुद सोचो आपको यहाँ से कोई जॉब क्यों देगा कि अगर आपको लैंग्वेज नहीं आती। थोड़ा बहुत लोग स्किल में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, पर उन्हें पता लोग लोकल लोग हैं, यहीं के लोग हैं, उन्हें जॉब देंगे। तो ये वाला फैक्टर हटाई दो। अच्छे से जितनी अच्छी हो सकती है उतनी अच्छी आप लैंग्वेज सीख लो। टेक्निकल लैंग्वेज नहीं आती कोई दिक्कत नहीं है, आप नॉर्मल कम्युनिकेशन सीखो, B one B two C one level तक ख़त्म कर दो, ताकि हो जितना ज़्यादा कम्युनिकेशन आपका हो सके, जब भी कभी इंटरव्यू शेड्यूल होता है आप जर्मन में कर सको। वो सबसे पहली चीज़। सेकंड, आप लिंक्डइन पर जाओ, जितना ज़्यादा हो सकता है उतना एक्टिव रहो, लिस्ट बनाओ कंपनीज़ की, कौन-कौन सी कंपनीज़ हैं germany के अंदर, कहाँ-कहाँ जॉब ओपनिंग्स हैं, उनके जो भी एचआर हैं उनके एचआर की लिस्ट बनाओ, उनको ऐड करो। प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना पड़ सकता है, लो, उनको कांटेक्ट करो, उनको रीच आउट करो, उनको मैसेजेस करो, और भी लिंक्डइन पे कॉन्टैक्ट्स बनाओ। ऐसे ही जो प्रोफेशनल्स हैं, इंडियंस हैं अगर तो अच्छी बात है, उनसे कांटेक्ट करो, नहीं है तो लोकल लोग हैं उनसे कांटेक्ट करो।
मैसेज मत डालो ऐसे रैंडमली कि मैं looking I am looking for the job kindly help me नहीं। लोग काफ़ी प्रोफेशनल होते हैं और इतना किसी के पास टाइम नहीं है यार कि लोग लिंक्डइन पे देख के आपका मतलब उठा के आपका प्रोफाइल भेजें। पहले आप कांटेक्ट करो उनसे, बातचीत करो, अपने आप को इंट्रोड्यूस करो और फिर उनसे पूछो कि क्या आपके यहाँ पे जॉब है, अगर है तो ठीक है और नहीं है तो उन्हें बताओ कि मैंने आपकी कंपनी में ये जॉब देखी है, जॉब की लिंक ये है, एप्लीकेशन ये है, मैं इस जॉब के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, क्या आप मुझे उसके लिए रेफ़र कर सकते हो, ये मेरी डिटेल्स है। इस तरीके से। ऐसे नहीं यार कि मैं I am looking for the job kindly help me, ऐसे कोई नहीं करता यार, आप खुद सोच के देखो प्रैक्टिकली। तो पूरी डिटेल करके रिसर्च करके तब उनको अप्रोच करो तो शायद वो हेल्प कर पाएँ। उसके बाद एचआर को कांटेक्ट करने के बाद, लिस्ट बनाने के बाद, ये सारी चीज़ें प्रिपरेशन करने के बाद आपको पता होना चाहिए कि germany का रेज्यूमे कैसा होता है। मेरे खुद के एक्सपीरियंस रहे हैं कि, कि जब भी अभी मैं जिस कंपनी में था कुछ रिक्रूटमेंट्स चल रहे थे, मैंने कुछ रेज्यूमेज देखे, ये सब लोकल रिक्रूटमेंट्स थे वो, तो कुछ हमारे यहाँ के भी इंडियन लोग हैं तो उनके रेज्यूमे लोग यहाँ पर लोकली देख के थोड़ा सा इरिटेट हो जाते हैं क्योंकि इतना सारा कंटेंट होता है। हमारे यहाँ पर कंपटीशन इतना है कि हम सब कुछ रेज्यूम में लिख देते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा ही लिख देते हैं कि हमारा रेज्यूम लोगों को पसंद आ जाए। हमारे यहाँ शुरू से वही है, जितनी ज़्यादा कॉपी भर सकते हो भर दो, पर यहाँ वो नहीं है। आपको बहुत ही कम चीज़ें लिखनी है, आपका एक्सपीरियंस मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो पेज, उससे बड़ा रेज्यूम नहीं होना चाहिए आपका, एक पेज और दो पेज बस, दैट्स इट. उसमें आपके स्किल्स, आपका एक्सपीरियंस, बस उतना ही। उसमें डिटेल में नहीं लिखना आपने क्या क्या किया है, हर दिन क्या करते थे, क्या, वो सब चीज़ें नहीं, ठीक है। आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज और जो भी बेसिक चीज़ें हैं, आपका जर्मन फॉर्मेट रेज्यूमे का गूगल पे मिल जाएगा आसानी से। तो वो सबसे पहली चीज़ हो गई। उसके बाद यहाँ पे कवर लेटर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कुछ कंपनीज में, कुछ में नहीं होता, लेकिन मेजॉरिटी मैक्सिमम सब जगह होता है। तो आपको एक जॉब स्पेसिफिक कवर लेटर बनाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल एक कोई जॉब है, प्लास्टिक इंटीरियर इंजीनियर की है, सीटिंग की है या डोर ट्रिम्स की है या किसकी है, जिस भी स्पेसिफिक डोमेन की है, उससे रिलेटेड कवर लेटर बनाइए आप उस कंपनी से स्पेसिफिक। कंपनी का नाम, एड्रेस, एच आर टू, उसमें सारी डिटेल कि ये जॉब ओपनिंग है, मेरा एक्सपीरियंस ये है, मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ, क्यों इंटरेस्टेड हूँ, मैं क्या स्किल्स आपको प्रोवाइड करवा सकता हूँ, मेरा इतना एक्सपीरियंस है, वो सारी चीज़ें आपके कवर कवर लेटर वो होता है जहाँ पे आपको वो चीज़ें बतानी है जो जहाँ पे आप कंपनी को या फिर एचआर को इम्प्रेस करने की कोशिश करते हो कि मेरे अंदर ये चीज़ें डिफरेंट हैं, आप मुझे रिक्रूट करो। वो सारी चीज़ें कवर लेटर में होनी चाहिए। तो ये हो गया आपका सेकंड चीज़ एप्लीकेशन की। फिर उसके बाद इसके साथ एक पूरा आपका फोल्डर होना चाहिए जिसमें सारे आपके इंजीनियरिंग सर्टिफिकेट्स, आपके सारे जॉब के एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंट्स, आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स, या आपने कुछ अदर कोई ट्रेनिंग की है या कोई आपके पास अदर कोई डिफरेंट स्किल है, वो सारी चीज़ों का सारे डॉक्यूमेंट्स आपके एक फोल्डर में तो आपका रेज्यूमे, आपका कवर लेटर और आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, ये सब जाएंगे जॉब एप्लीकेशन के लिए, एक जॉब एप्लीकेशन के लिए। तो ये एक प्रोसेस होती है, बहुत मेहनत लगती है, बहुत टाइम लगेगा, पर ठीक है, कर लोगे तो आगे फ़ायदा रहेगा। तो ये एक पूरा आपका एक सेटअप हुआ, फोल्डर हुआ एक जॉब के लिए। तो हमेशा ऐसे ही आपको जॉब एप्लीकेशन भेजनी है जितनी भी आप जॉब अप्लाई कर रहे हो। कवर लेटर चेंज करना है, रेज्यूमे चेंज करना है, वो सारी चीज़ें जॉब के हिसाब से। तो ये आपकी हो गई जॉब एप्लीकेशन। उसके बाद अगर आपके पास कुछ एडिशनल स्किल्स हैं आप ऐड कर सकते हो तो डेफिनेटली करो। As a mechanical design engineer अगर आपके पास डिफरेंट टूल्स का एक्सपीरियंस है, कैटिया है, यूनिग्राफिक्स है, आपको थोड़ा बहुत सी ए भी आता है अगर हाइपरमेश वगैरह एनसिस, तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास जी डी एन टी का कोई सर्टिफिकेट ले सकते हो आप वो ले तो और भी बेस्ट है। तो इस तरह से अगर आप डिफरेंट स्किल्स को कलेक्ट करते हो तो डिफरेंट आपके पास सर्टिफिकेट्स हैं तो आपका केस थोड़ा स्ट्रांग होता है डेफिनेटली। सबसे पहली चीज़ जर्मन लैंग्वेज जो मैंने शुरू में बताया था, तो ये सारे स्किल्स के बेसिस पे आप किसी स्पेसिफिक जॉब के लिए अप्रोच कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि नहीं मिलती, मिलती है जॉब, इनको भी रिक्वायरमेंट है, ये लोग भी ढूंढते हैं अच्छे इंजीनियर्स को। अगर आपके अंदर स्किल्स है, टैलेंट है, आपको मिल जाएगी जॉब, मेहनत लगेगी और सही जगह अगर आपने रेज्यूमे आपका पहुंच गया तो आपको जॉब मिल जाएगी, क्योंकि मैं देख रहा हूँ यहाँ पे है रिक्वायरमेंट काफ़ी। फिर लास्ट में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, आप प्रॉपर लिस्ट बनाइए कंपनीज़ की, कौन सी कंपनीज़ हैं, उनके लिंक्डइन प्रोफाइल पे जाइए, उनके मेंबर्स देखिए, उसमें देखिए कि कितने लोग हैं जो बाहर से हैं इस कंपनी में, क्या ये कंपनी बाहर के लोगों को रिक्रूट करती है या नहीं करती। कई स्मॉल टाउन्स में कंपनीज़ हैं वो नहीं करती, वो लोकली लोगों को करती है, तो वो आपका टाइम वेस्ट होगा। तो प्रोफाइल चेक करो, जहाँ भी जॉब निकली है उस कंपनी के उस पर जाओ, लिंक्डइन पेज पे मेंबर्स में देखो कि हाँ यार यहाँ पे काफ़ी इंडियंस हैं या बाहर के लोग हैं जॉब कर रहे हैं, और उनका एक्सपीरियंस देखो कि वो लोग डायरेक्टली उनको Germany में जॉब मिली थी या उन्होंने यहीं पढ़ाई की है। अगर आपको दिखता है काफ़ी लोगों को डायरेक्टली भी जॉब मिली है तो वो सबसे अच्छी कंपनी आपके लिए, उसके पीछे पड़ जाओ। इस तरह से एक आपको पूरी रिसर्च करके, प्रिपरेशन करके, टाइम लगा के आपको जॉब सर्च करनी पड़ेगी, प्लान करके, तभी काम बनेगा। आप मतलब हमारे यहाँ थोड़ी आदत होती है, हम बस सोचते हैं कि यार करना है करना है करना है, और करना भी हमें क्या होता है, हमें लगता है इंडियंस हैं इंडियंस हैं, इनको मैसेज भेज दो कि help me help me job के लिए, काम बन जाएगा। और फिर नहीं बनता, अगर कोई रिप्लाई नहीं करता तो हम बोलते हैं क्या यार ये इंडियंस हेल्प नहीं करते। ऐसा ऐसा नहीं होता प्रैक्टिकली, आप भी नहीं करोगे, मैं लिख के देता हूँ अगर आपको कोई बोलेगा तो। तो थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ सामने वाले का काम आसान करो, ज़रूरत आपकी है तो जितना ज़्यादा हो सकता है उतनी उसको डिटेल भेजो, और तब वो बंदा हो सकता है उसके लिए बस इतना होना चाहिए कि हाँ रेफ़र करना है तो वो कर भी देगा, उससे ज़्यादा एफर्ट होंगे तो वो नहीं करेगा। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है और मैं बस यही गाइड कर सकता हूँ आपको कि आप अच्छे से प्रिपेयर करो चीज़ें और अच्छी नॉलेज के साथ, प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ, अच्छे कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए आपके।
और जब इंटरव्यू देते हो तो आप बता सकते हो कि टेक्निकल इंटरव्यू में आपको टेक्निकल जर्मन लैंग्वेज नहीं आती, लेकिन आप सारा कम्युनिकेशन अगर आप जर्मन में करोगे तो आपके लिए लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ। आप मुझे बताना आपको इसमें से कितनी चीज़ें काम की लगी, और किसी को अगर इस पाथ के थ्रू अगर जॉब मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं भी मिलती है तो ट्राई कर सकते हो आप, डेफिनेटली एक ना एक दिन चांस बन सकता है। हंड्रेड परसेंट मैं नहीं कहूँगा क्योंकि मुझे भी रियलिटी पता है, आपको भी रियलिटी पता है, पर ट्राई करने में कुछ नहीं जाता। और आने वाले टाइम में मार्केट अच्छा हो रहा है, अभी भी मार्केट अच्छा है इस फील्ड में, मैकेनिकल में स्पेशली डिज़ाइन में बोल रहा हूँ मैं, मैन्युफैक्चरिंग में, क्वालिटी में और प्रोसेस में मेरे को इतना एक्सपीरियंस नहीं है। मैं फ्यूचर में कुछ लोगों से बातचीत करके इसके बारे में भी वीडियो बना सकता हूँ, पर डिज़ाइन के बारे में मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ अभी रिक्वायरमेंट है और आने वाले टाइम में और आने वाली है। तो आप अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर करो और अप्लाई करो, और हो सकता है हम यहाँ मिलेंगे फ्यूचर में। और वीडियो कैसा लगा वो ज़रूर बताना, कुछ हेल्प चाहिए तो कमेंट करना, किसी और बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट करना, जितना ज़्यादा हो सके लाइक करना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये वीडियो पहुँचेगा उन उतने ज़्यादा लोगों की हेल्प होगी, तो अच्छा लगेगा। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।